हेलो फ्रेंड्स, अब हम डिस्कस करने वाले हैं डिपॉजिट टॉपिक। एग्जाम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में एक क्वेश्चन आता ही आता है लगभग, क्योंकि ये जो टॉपिक है ना इसमें बहुत ही टेक्निकल कॉन्सेप्ट्स हैं और प्रैक्टिकल लाइफ में भी ये बड़े काम की चीज़ है। तो डिपॉजिट फटाफट स्टार्ट करते हैं। डिपॉजिट का जो लॉ दिया हुआ है वो 73 से लेकर 76 ए ये प्रोविजंस हैं। अब इसमें एक अच्छी बात यह है कि ये बीच के जो दो सेक्शन है, एक है 74 और दूसरा है 75, ये दोनों आज के दिन में अस्तित्व नहीं है, अस्तित्व में नहीं है, तो इनका इंपॉर्टेंस नहीं है। ट्रांजिटरी प्रोविजन थे जिनका इंपॉर्टेंस अब खत्म हो चुका है। तो कुल मिला के हमको तीन सेक्शन पढ़ने, 73 पढ़ना है, 76 पढ़ना है और 76 ए पढ़ना है। अच्छा, और एक बात कर दूं, जो 76 है ये पेनाल्टी का प्रोविजन है, तो ये तो जनरल होगा। तो अब केवल दो ही सेक्शन पढ़ने, एक 73 और दूसरा 76, लेकिन साथ में हमको पढ़ना है एक रूल। और डिपॉजिट के जो प्रोविजन है ना वो एक्ट से ज्यादा रूल्स में मिलने वाले हैं। तो रूल का नाम क्या है? The companies acceptance of deposit rules 2014। तो ये इसका रेफरेंस है। चलिए आते हैं सब। सबसे पहले हम बात करते हैं डिपॉजिट वर्ड का डेफिनेशन। सेक्शन 231, इसने डिपॉजिट वर्ड को डिफाइन किया गया है। डिपॉजिट का मतलब क्या हुआ कि कंपनी को कोई भी पैसा मिल रहा है, कंपनी को कोई भी पैसा मिल रहा है, चाहे वो डिपॉजिट के रूप में, चाहे लोन के रूप में या किसी और फॉर्म में, तो उसको डिपॉजिट माना जाएगा। मतलब कुल मिला के लॉ मेकर ने डेफिनेशन ऐसा बना दिया कि कंपनी को कुछ भी पैसा मिल रहा है ना, चाहे उसको लोन दो या डिपॉजिट बोलो या कोई भी तरीके से आपको पैसा मिल रहा है, तो it will be termed as deposit. लेकिन अब सेकंड पार्ट डेफिनेशन का क्या है, लेकिन उसमें वो सारे अमाउंट नहीं कवर होंगे जो सेंट्रल गवर्नमेंट आरबीआई से कंसल्ट करके बताएगा। तो नेचुरली जब भी ऐसा वर्ड आता है ना लॉ मेकर में, लॉ, लॉ वर्ड यूज करते हैं कि एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड, इसका मतलब लॉ मेकर ने सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दे दिया कि क्या-क्या डिपॉजिट नहीं है आप रूल में बता सकते हैं। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपने इस पावर का इस्तेमाल करते हुए एक रूल इशू किया है और रूल का नाम तो मैंने पहले ही ऊपर में बता दिया। अब इसका रूल नंबर 21C, इसको एज इट इज याद रखिएगा, रूल टू, रूल 21C, ये रेट नहीं है सर, रूल कर दीजिएगा इसको। चलिए अब इसमें क्या क्या लिखा है, क्या क्या डिपॉजिट नहीं है, इसकी पूरी एक लिस्ट है और एग्जाम के लिए बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए सबसे पहले इसको मैंने ब्रेक ब्रेक करके डिवाइड किया ताकि आपको याद करने में सुविधा हो। सबसे पहले मैं पांच इंस्टीट्यूशन के नाम बोलूंगा जिनसे अगर कंपनी को पैसा मिलता है तो वो डिपॉजिट नहीं माना जाएगा। पहला पॉइंट है गवर्नमेंट। अगर कंपनी को central government, state government, local authority या ऐसे किसी पर्सन से जिसका रिपेमेंट की गारंटी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट ने दी है तो उसको डिपॉजिट नहीं माना जाएगा। मतलब सीधी बात है सर, एक एग्जांपल ले लो, मान लीजिए, आ, हमारी कंपनी है, हमारी कंपनी को सेंट्रल गवर्नमेंट से पैसा मिला, तो सेंट्रल गवर्नमेंट से पैसा मिल रहा है ना, तो उसको डिपॉजिट की डेफिनेशन में कवर नहीं किया जाएगा। तो ये पूरे लोग कवर हो गए। अगला पॉइंट है सर फॉरेनर्स।
मतलब मान लीजिए अगर हमारी कंपनी को फॉरेनर में कौन-कौन कवर है, अगर हमारी कंपनी को फॉरेन गवर्नमेंट से पैसा मिलता है, अगर हमारी कंपनी को फॉरेन बैंक से पैसा मिलता है या फॉरेन, अ, सिटीजन से पैसा मिलता है, तो foreign government, foreign body corporate, ये, अ, फॉरेन सिटीजन, फॉरेन कंपनीज, इनसे अगर आपको पैसा मिलता है ना तो उसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे। लेकिन एक कंडीशन है और वो कंडीशन ये है कि वो जो पैसा हमको मिल रहा है वो फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के लॉ के कंप्लायंस करते हुए आपको पैसा मिल रहा है। वैसे भी आपको मालूम है कि <clears throat> अगर कोई कंपनी, अगर इंडिया वाले किसी बाहर वालों के साथ कांटेक्ट करते हैं, बाहर की कंट्री के लोगों के साथ में, तो एक स्पेशल एक्ट है फेमा, तो फेमा उनको कंट्रोल कर लेता है, तो फेमा के हिसाब से तो कंप्लाई किया ही होगा ना। तो कंपनी लॉ ने क्या बोल दिया, फेमा को तो आप मान चुके ना, तो हम कंपनीज एक्ट आपको रेस्ट्रिक्ट नहीं करेगा, आप ये पैसा ले लो, हम इसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे। तो आपके ऊपर अगर डिपॉजिट नहीं मानेंगे मतलब क्या हुआ, ये जो हम लॉ पढ़ने वाले ना 73, 76 और रूल्स, वो उसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा, वो फ्रीली एक्सेप्ट कर सकते हैं। अगला पॉइंट है बैंक। अगर कंपनी को बैंक से कोई पैसा मिलता है, कंपनी बैंक से कोई लोन लेती है तो उसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे। अगर कोई कंपनी पीएफआई से लोन लेती है उसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे। अगर कोई कंपनी कोई अदर कंपनी से लोन लेती है जिसको बोलते हैं इंटर कॉर्पोरेट लोन, तो वो जो कंपनी पैसा मिलती है लेती है उसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे। मतलब कुल मिला के 5 लोग हो गए, गवर्नमेंट से पैसा लोगे नहीं मानेंगे डिपॉजिट, फॉरेन गवर्नमेंट या फॉरेन बॉडी कॉर्पोरेट या फॉरेन इंस्टीट्यूशंस या फॉरेन सिटीजन, इनसे पैसा लोगे फेमा के अंतर्गत तो डिपॉजिट नहीं मानेंगे। बैंक से, पीएफआई से, अदर कंपनी से पैसा लोगे तो इसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे, तो आपके ऊपर ये लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा। इसके बाद तू-, तीन इंस्ट्रूमेंट के नाम है। पहला पॉइंट है कमर्शियल पेपर। अगर कंपनी ने कंपनी ने बोरोइंग किया है कमर्शियल पेपर इशू करके, जो कंपनी कमर्शियल पेपर इशू करती है तो कंपनी को आरबीआई के गाइडलाइंस को कंप्लाई करना पड़ता है। तो कुल मिला के मतलब क्या हुआ कि आरबीआई के गाइडलाइंस को कंप्लाई करते हुए अगर आपने कमर्शियल पेपर इशू किया है तो है तो डिपॉजिट, लेकिन उसको डिपॉजिट की तरह नहीं माना जाएगा, आपके ऊपर लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा। अगला पॉइंट है सर डिबेंचर। डिबेंचर में तीन लोग को कवर किया गया है। पहला, अगर कोई कंपनी सिक्योर डिबेंचर इशू करती है, लेकिन एक कंडीशन है कि वो जो सिक्योर्ड है ना वो फर्स्ट चार्ज क्रिएट होना चाहिए। कंपनी ने डिबेंचर होल्डर को जो एसेट पे चार्ज क्रिएट किया है वो फर्स्ट चार्ज हो या पारी पासू विद द फर्स्ट चार्ज है, मतलब फर्स्ट चार्ज के इक्वल है, तो उसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे। इसका दूसरा मतलब क्या हुआ, अगर आपने डिबेंचर होल्डर को सिक्योरिटी दिया लेकिन वो जो सिक्योरिटी है ना वो सेकंड चार्ज क्रिएट किया डिबेंचर होल्डर के फेवर में, तो वो डिपॉजिट माना जाएगा। केवल फर्स्ट चार्ज क्रिएट करोगे तो उसको डिपॉजिट नहीं माना जाएगा। सेकंड पॉइंट है, अगर कंपनी कन्वर्टिबल डिबेंचर इशू करती है जो कि कंपलसरी कन्वर्टिबल हो विद इन 10 ईयर, 10 साल के अंदर जिनका कंपलसरी इक्विटी शेयर में कन्वर्ट होने वाला है, तो वो जो कन्वर्टेबल डिबेंचर्स है, है तो वो भी बोरोइंग, लेकिन उसको डिपॉजिट नहीं माना जाएगा। और तीसरा, अगर तीसरा अगर कंपनी ने अनसिक्योर्ड डिबेंचर इशू किया जो कि नॉन कन्वर्टिबल है लेकिन वो लिस्टेड है, लेकिन वो लिस्टेड है, तो उसको भी डिपॉजिट नहीं माना जाएगा। मतलब तीसरे में तीन कंडीशन है, अनसिक्योर्ड है प्लस नॉन कन्वर्टिबल है लेकिन लिस्टेड है। अगर ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड हो गई तो वो जो पैसा आप ले रहे हो तो उसको डिपॉजिट नहीं माना जाएगा। अगला पॉइंट है, कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट स्कीम के अंतर्गत जो कंपनी पैसा लेती है उसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे, लेकिन ये जो कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट स्कीम है ये सेबी के द्वारा रेगुलेटेड होनी चाहिए। तो ये तीन इंस्ट्रूमेंट हो गए, कमर्शियल पेपर हो गया, तीन पॉइंट डिबेंचर्स का हो गया और एक हो गया कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट स्कीम। लेकिन जो कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट स्कीम है ना, it must be regulated by SEBI, और वो जो कमर्शियल पेपर था it will be regulated by RBI. अगला पॉइंट है सर, छह लोगों के नाम है, ये छह लोगों से अगर आप पैसा लेते हो तो उसको डिपॉजिट नहीं माने जाएंगे। देखिए भाई कौन कौन लगे। पहला पॉइंट है सर बड़ा इंपॉर्टेंट, ये एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला, दूसरा, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, ये चारों पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और सेवनटीन, ये चार point most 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 important है। चलिए वन बाय वन बात करते हैं। सबसे पहले पब्लिक कंपनी को क्या बोला, भैया पब्लिक कंपनी अगर आप डायरेक्टर से पैसा लोगे तो हम इसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे, ठीक है। दूसरा प्राइवेट कंपनी को बोला कि प्राइवेट कंपनी तुम अपने डायरेक्टर या उनके रिलेटिव से पैसा लोगे तो डिपॉजिट नहीं मानेंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर पब्लिक कंपनी डायरेक्टर के रिलेटिव से पैसा लेगी तो उसको डिपॉजिट माना जाएगा। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात है, जब भी आप डायरेक्टर या उनके रिलेटिव से पैसा लेते हो ना, तो डायरेक्टर या रिलेटिव डिक्लेरेशन देंगे कंपनी को, और वो डिक्लेरेशन क्या देंगे, ये जो पैसा है ना ये हमारा खुद का पैसा है, हमने कहीं से बोरो करके आपको पैसा नहीं दिया। तो इसका दूसरा मतलब क्या हुआ, अगर कंपनी अपने डायरेक्टर से लोन ले रही है लेकिन डायरेक्टर ने क्या किया था, वो पैसा कहीं से लोन लेकर हमारी कंपनी को दे दिया, तो ये डिपॉजिट माना जाएगा। अगर उसका खुद का पैसा वो दे रहा है तो उसको डिपॉजिट नहीं माना जाएगा। ये हो गया नाइन्थ नंबर। अगला टेंथ नंबर है सर प्रमोटर। एक ऐसा केस है जहां पे कंपनी अगर प्रमोटर से पैसा लेती है, लोन लेती है प्रमोटर से या उनके रिलेटिव से, तो उस केस में उसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे। और वो केस क्या है कि कंपनी को प्रमोटर और रिलेटिव से लोन लेना पड़ा। क्यों लोन ले, लोन लेना पड़ा? क्योंकि एक कंडीशन लगाई थी। कंडीशन किसने लगाई थी? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या बैंक। मतलब इसका मतलब क्या हुआ, मान लीजिए हमारी कंपनी को किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या बैंक से हमने लोन लेने गए, हम 50 करोड़ का लोन लेना चाहते हैं, तो ये जो बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ने क्या बोला कि हम आपको 50 करोड़ का लोन देंगे, लेकिन हमारी एक शर्त है, एक स्टिपुलेशन है कि कम से कम 10 करोड़ रुपए आपका प्रमोटर भी आपको दे, और वो जो प्रमोटर आपको पैसा दे रहा है ना वो अनसिक्योर्ड होना चाहिए। ये क्या होना चाहिए? ये होना चाहिए अनसिक्योर्ड।
तभी हम आपको लोन देंगे। तो कंपनी ने प्रमोटर को बोला भैया लोन दे दो, अनसिक्योर्ड लोन दे दो, तो प्रमोटर ने या, या उनके रिलेटिव ने कंपनी को 10 करोड़ का अनसिक्योर्ड लोन दे दिया, तो ये जो पैसा कंपनी को मिला उसको डिपॉजिट नहीं माना जाएगा, क्योंकि ये बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की कंडीशन की वजह से देना पड़ा। और इसका मतलब क्या हुआ, मान लीजिए मैंने बैंक से कोई लोन वगैरह नहीं लिया और सीधा अनसिक्योर्ड लोन ले रहा हूं मैं प्रमोटर से, तो वो डिपॉजिट है। केवल कब एग्जेम्प्ट होगा, जब हमको प्रमोटर से लोन लेना पड़ा। क्यों लेना पड़ा? क्योंकि बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का ऐसा कंडीशन था। और ये कब तक डिपॉजिट नहीं माना जाएगा, जब तक बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का लोन रिपेमेंट नहीं हो जाता। एक बार लोन इनका रिपेमेंट हो गया ना, तो आप तो आप प्रमोटर को भी पैसा वापस कर दो, लेकिन आपने प्रमोटर को पैसा वापस नहीं किया तो उस केस में अब मतलब इनका लोन रिपेमेंट करने के बाद अगर प्रमोटर का पैसा कंपनी में पड़ा है तो उसको डिपॉजिट की तरह माना जाएगा, तो अब कंपनी लॉ इसके ऊपर एप्लीकेबल होगा। अगला पॉइंट है एम्प्लॉय। अगर कंपनी अपने एम्प्लॉय से सिक्योरिटी डिपॉजिट लेती है तो उसको डिपॉजिट नहीं माना जाएगा, लेकिन दो कंडीशन है। कंडीशन नंबर वन है कि आप मैक्सिमम कितना सिक्योरिटी डिपॉजिट का पैसा ले सकते हो, एनुअल सैलरी। अगर एक एम्प्लॉय की एनुअल सैलरी 10 लाख है तो आप 10 लाख रुपए तक सिक्योरिटी डिपॉजिट रख सकते हो, उसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे। और दूसरी कंडीशन है आप उसके ऊपर कोई इंटरेस्ट नहीं दे सकते। मतलब दो कंडीशन हो गई सर। आप अगर कॉन्सेप्ट क्या हो गया, अगर एम्प्लॉय का सिक्योरिटी डिपॉजिट आप लेते हो वो डिपॉजिट नहीं माना जाएगा, लेकिन दो कंडीशन है, एक तो अप टू एनुअल सैलरी होना चाहिए, एक साल की सैलरी तक होना चाहिए, और दूसरा नंबर आपको उसके ऊपर इंटरेस्ट पेमेंट नहीं करना चाहिए। मतलब अगर आप इंटरेस्ट पे करोगे ना तो उसको डिपॉजिट माना जाएगा, या एक साल से ज्यादा के लिए अगर आप सैलरी है 10 लाख, आपने 12 लाख का सिक्योरिटी डिपॉजिट ले लिया तो उसको डिपॉजिट माना जाएगा। अगला पॉइंट है सब्सक्राइबर। सब्सक्राइबर का मतलब क्या हुआ, जैसे आप किसी कंपनी के शेयर परचेस करना चाहते हैं तो आपने कंपनी को एप्लीकेशन मनी दिया, तो कंपनी को जब एप्लीकेशन मनी मिला तो उसको भी डिपॉजिट मान सकते हैं, लेकिन कब और कब नहीं। तो लॉ ये बोलता है कि जब एप्लीकेशन मनी कंपनी को मिला, कंपनी को उसके 60 डेज के अंदर अलॉटमेंट कर देना चाहिए। अगर कंपनी 60 डेज में अलॉटमेंट नहीं करती, अलॉटमेंट कर दिया तब तो शेयर होल्डर बन गया और डिपॉजिट है ही नहीं। लेकिन 60 दिन में अगर कंपनी ने अलॉटमेंट नहीं किया ना, तो अगले, अगले 15 दिन में आपको पैसे वापस कर देने चाहिए। और अगर आपने अगले 15 दिन के अंदर पैसा नहीं दिया तो 16वें दिन से उसको डिपॉजिट की तरह माना जाएगा। ठीक है, एक बार वापस से लॉ क्या बोलता है, अगर कंपनी ने एप्लीकेशन मनी मिला तो कंपनी की ड्यूटी है कि वो 60 दिन में आप, अ, अलॉटमेंट कर दो, अलॉटमेंट आप नहीं करते ना तो अगले 15 दिन में पैसे वापस कर दो। यहां तक डिपॉजिट नहीं है, लेकिन 15 दिन खत्म होने के बाद उसको डिपॉजिट मान लिया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, 13 नंबर में कुछ लोगों के नाम है। अगर कोई कंपनी अपने ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में ऐसा कोई पैसा लेती है तो उसको डिपॉजिट नहीं माना जाएगा। ये क्या क्या पॉइंट है देखो भला, अगर कोई कंपनी गुड्स और सर्विसेज के बदले में एडवांस लेती है, अगर वो 365 दिन के अंदर वो एडजस्ट हो जाए, अप्रोप्रिएट हो जाए, मतलब एडजस्ट हो जाए। भाई मान लो हम आपको सर्विसेज दे रहे हैं, कोचिंग पढ़ा रहे हैं, ठीक है, ये सर्विसेज हो गई, हमने आपसे एडवांस फीस लिया, तो वो जो एडवांस हमको मिल रहा है, हमारी कंपनी है, हमको एडवांस मिला तो उसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे। वैसे डिपॉजिट है लेकिन उसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे, लेकिन एक कंडीशन क्या है, 365 दिन के अंदर वो एडजस्ट हो जाए, मतलब हम आपका कोर्स कंप्लीट करा दें, सिलेबस कंप्लीट करा दें, 365 दिन के बाद अगर वो एडजस्ट नहीं हुआ 365 दिन तक, तो उसके बाद उसको डिपॉजिट माना जाएगा। या गुड्स के बारे में भी कंपनी कई बार एडवांस लेती है ना, तो 365 दिन के अंदर गुड्स सप्लाई कर देना, नहीं तो 365 दिन के बाद उसको डिपॉजिट माना जाएगा। वो जो एडवांस मिला था ना उसको डिपॉजिट माना जाएगा। अगला पॉइंट है advance for immovable property <clears throat> adjusted as per terms and condition. मतलब कंपनी ने कोई प्रॉपर्टी बेचा, प्रॉपर्टी के लिए एडवांस ले लिया, अभी बिकी नहीं है, तो वो एडजस्टमेंट टर्म्स एंड कंडीशन के हिसाब से होना चाहिए। भाई मान लो कंपनी ने क्या बोला था, हम आपको 3 साल के बाद प्लॉट सप्लाई कर देंगे, तो 3 साल के अंदर प्लॉट देना पड़ेगा। अगर 3 स-, एडवांस कंपनी ने ले लिया तो 3 साल तक तो डिपॉजिट ही मानेंगे, लेकिन 3 साल अगर, अगर आपने प्लॉट नहीं दिया है, बिल्डिंग नहीं दिया, तो 3 साल के बाद उसको डिपॉजिट माना जाएगा। अगला पॉइंट है security deposit for goods and services. अगर गुड्स और सर्विसेज के लिए कोई कंपनी सिक्योरिटी डिपॉजिट, ये एडवांस वर्ड था, ये सिक्योरिटी डिपॉजिट है, तो सिक्योरिटी डिपॉजिट अगर कंपनी ने रखा है ना तो कितने भी पीरियड तक रख सकती है, इसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे। अगला पॉइंट है advance for long term project for supply of capital goods. अगर कोई कंपनी कैपिटल गुड्स को सप्लाई करने के लिए, कोई लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट में कैपिटल गुड्स को सप्लाई करने के लिए कोई एडवांस लेती है तो उस एडवांस को डिपॉजिट नहीं माना जाएगा, यहां पर भी कोई टाइम लिमिट नहीं है। अगला पॉइंट है, ये इंपॉर्टेंट है सर, अगर कंपनी ने फ्यूचर वारंटी और मेंटेनेंस का कॉन्ट्रैक्ट ले लिया, जैसा आपको मालूम है, अ, जो बिल्डर, मान लीजिए हमारी कंपनी बिल्डर है, तो हमने क्या किया, हमने जो भी बिल्डिंग परचेस करें उनसे हमने बोला कि भैया हम मेंटेन करेंगे बिल्डिंग को, आप उन, हमने उसके लिए पैसा ले लिया, मेंटेनेंस के लिए पैसा ले लिया या वारंटी के लिए पैसा ले लिया, मान लीजिए कार वगैरह में वारंटी का भी होता है, तो उस केस में क्या है, period of service does not exceed period prevalent और 5 ईयर which ever is lower. तो इसका मतलब क्या, वो जो एडवांस ले रहे हो कि, किस पीरियड का ले सकते हैं हम लोग, तब डिपॉजिट ही माना जाएगा। दो टिक पीरियड दिया हुआ है, पहला क्या लिखा है, does not exceed the period prevalent, मतलब मार्केट में जो एक स्टैंडर्ड पीरियड चलता है, मान लीजिए जो बिल्डर होते हैं ना, ये नॉर्मली 3 साल के लिए मेंटेनेंस का पैसा लेते हैं, मान लो 3 साल के लिए मेंटेनेंस का पैसा लेते हैं, तो 3 साल, और दूसरा क्या लिखा है, 5 year, 5 year which ever is lower, तो विच एवर इज लोअर यहां पे कितना हो गया, 3 साल। तो अब इसका मतलब क्या हुआ, मान लीजिए मैं बिल्डर हूं, मैंने मेंटेनेंस का कॉन्ट्रैक्ट का पैसा ले लिया अपने जितने भी, अ, जो फ्लैट के ओनर है, जिन, जिनको मैं फ्लैट बेच रहा हूं, तो अगर मैं तीन साल तक का मेंटेनेंस का एडवांस लूँगा ना तब तो ये डिपॉजिट नहीं है, लेकिन अगर मैंने चार साल का पैसा ले लिया तो वो डिपॉजिट माना जाएगा। तो ये ध्यान रखिएगा, फ्यूचर वारंटी या मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट के अंतर्गत जो आपको एडवांस मिलता है वो आप ले तो सकते हो, डिपॉजिट नहीं है, लेकिन कितना ले सकते हो, तो यहाँ पे लिखा है कि जो पीरियड है, जो प्रिविलेंट है मार्केट में, जो प्रिविलेंट पीरियड है वो पीरियड या पाँच साल विच एवर इज लोअर, बस उस पीरियड का एडवांस लोगे तो डिपॉजिट नहीं है, उससे ज्यादा का लोगे तो डिपॉजिट माना जाएगा। अगला पॉइंट है advance allowed by sectoral regulator और directed by central government state government. Sectoral regulator मतलब ये हो गया कि जैसे सेबी हो गया, आरबीआई हो गया, तो ये सब सेक्टोरल अथॉरिटीज है, तो उन्होंने कोई अलाउ करके रखा है, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट ने कोई डायरेक्शन देके रखा है, तो उनके अनुसार अगर आप एडवांस लेते हो तो उसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे क्योंकि तो अलाउड है। और advance for subscription towards publication, publication आप कोई मैगजीन्स न्यूज़पेपर वगैरह छाप रहे हैं उसके लिए अगर आप आ, कोई एडवांस लेते हैं, जैसे मैगजीन जो छापने वाले होते हैं ना वो अपने जो भी मेंबर बनाते हैं उनसे एडवांस में पैसा लेते हैं, मैगजीन बाद में देते हैं, तो ये अलाउड है, ठीक है। इसके बाद आखिरी में देखो, अब ये जितने भी पॉइंट है ना इन सबको डिपॉजिट मान लिया जाएगा। कब माना जाएगा? अगर आपने जो पैसा ले लिया, तो अगर आपने <clears throat> मान लीजिए जो आपने एडवांस लिया और वो ड्यू हो गया, रिफंड करने के लिए ड्यू, ड्यू हो गया, तो ड्यू होते ही उस दिन <clears throat> से डिपॉजिट नहीं मानेंगे। जैसे क्या मतलब हुआ भाई, आपको पहले एग्जांपल में देखो, आपको गुड्स सप्लाई कब तक करना था, तीन सौ पैंसठ दिन के अंदर, तो तीन सौ पैंसठ दिन के अगर आपने अंदर गुड्स को सप्लाई नहीं किया तो अगले पंद्रह दिन में आप पैसे वापस कर दो, तब तक डिपॉजिट नहीं है। लेकिन पंद्रह दिन खत्म हो गया और आप पैसे वापस नहीं करोगे ना, तो सोलहवें दिन से उसको डिपॉजिट माना जाएगा। मतलब कुल मिला के जो पूरा जो थर्टी नंबर का क्लॉज है ना, इसका मीनिंग ये हो गया कि जब ड्यू था ना रिपेमेंट करने के लिए, वहाँ से पंद्रह दिन के अंदर तो आप रिपे कर दो, रिपे कर दोगे तो डिपॉजिट में कवर नहीं होगा, लेकिन पंद्रह दिन के बाद भी आपने रिपे नहीं किया तो सोलहवें दिन से उसको डिपॉजिट माना जाएगा। नेक्स्ट अगला पॉइंट है, अगर ये सब सेबी के द्वारा कोई लाइसेंस या रेगुलेटेड है, कौन कौन, mutual fund, alternative investment fund, domestic venture capital fund, infrastructure investment trust और रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट, ये जितने भी इंस्टीट्यूशन है जो सेबी के द्वारा कंट्रोल है, लाइसेंस्ड है, रेगुलेटेड है, इनसे अगर हमको, हमारी कंपनी को पैसा मिल रहा है तो इसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे। मतलब एक एग्जांपल ले लो, अगर कोई म्यूचुअल फंड से हमारी कंपनी को कोई पैसा मिल रहा है तो उसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे अगर वो म्यूचुअल फंड सेबी के द्वारा रेगुलेटेड है। तो ये सारे इंस्टीट्यूशंस के नाम है सर। आगे बढ़िए, नेक्स्ट फिफ्टीन नंबर देखो, तीन कंपनियों के नाम है। पहला पॉइंट है निधि कंपनी, दूसरा पॉइंट है चिट फंड कंपनी। एक निधि कंपनी और चिट फंड कंपनी जो अपने मेंबर लोग से पैसा लेती ना, तो उसको डिपॉजिट नहीं मानते। अगला पॉइंट है स्टार्टअप कंपनी को एग्जाम किया गया सेवनटीन नंबर। स्टार्टअप कंपनी ये इंपॉर्टेंट है, लॉ ये बोलता है अगर कोई स्टार्टअप कंपनी किसी एक पर्सन से मिनिमम पच्चीस लाख रुपए, मतलब पच्चीस लाख या ज्यादा रुपए लेती है in a single In a single tranche, single tranche का मतलब होता है लमसम, तो और वो जो पैसा ले रहे हैं ना उसके बदले में कंपनी ने उनको इश्यू किया कन्वर्टिबल नोट, तो उस केस में इसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे। वापस से अगर कोई स्टार्टअप कंपनी है, अगर स्टार्टअप कंपनी एक सिंगल पर्सन से 25 लाख या उससे ज्यादा रुपए ले रही है, लमसम ले रही है मतलब सिंगल ट्रेंच में ले रही है, और चौथा वर्ड है पैसा लिया तो बदले में कंपनी ने क्या इशू किया, कन्वर्टिबल नोट इशू करके पैसा लिया, तो ये चारों कंडीशन सेटिस्फाइड होती है ना, तो स्टार्टअप कंपनी को जो पैसा मिला उसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे। अब यहां पे जो कन्वर्टिबल नोट है इसका मतलब है कि कंपनी ने एक तरीके से नोट मतलब प्रॉमिस नोट दिया जिसमें कंपनी ने वादा किया है कि हम आपको 10 साल के अंदर या तो शेयर दे देंगे या रिपेमेंट कर देंगे। तो 10 साल का पीरियड होना चाहिए, अगर 10 साल से ज्यादा का पीरियड होगा तो उसको डिपॉजिट मान लेंगे। एग्जम्पशन कब है, अगर रिपेमेंट करना है या जो कन्वर्शन करना हो कब तक करना है, विद इन 10 ईयर। तो ये तीन कंपनियां हो गई जिनको डिपॉजिट नहीं मानते। और 18 नंबर है non interest bearing amount held in trust, मतलब अगर कंपनी को ट्रस्ट के रूप में कोई पैसा दे रहा है तो कंपनी यहां पे एज ए ट्रस्टी काम कर रही है, तो ये पैसा कंपनी का तो है ही नहीं ना, तो इसलिए इसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे। भाई ट्रस्ट के रूप में होल्ड कर रहे हो मतलब क्या हुआ, इस पैसे का बेनिफिट कोई और उठाएगा, बेनिफिशियरी कोई और है, तो इसलिए कंपनी को भरू-, भरे पैसा मिल रहा है लेकिन वो कंपनी का पैसा ही नहीं, वो किसी और के लिए कंपनी ने होल्ड करके रखा है, तो उसको डिपॉजिट नहीं मानेंगे। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट लॉ है सर। आगे चलिए, आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे कंपनीज एक्ट में दो सेक्शन है, केवल पढ़ने हैं जो हमने को, एक है 73, दूसरा है 76। यहां पे जो पूरा जो चैप्टर है ना वो ये बोलता है कि डिपॉजिट आप किन से ले सकते हो, तो दो लोग हैं सर, एक है मेंबर और दूसरा है पब्लिक। अगर मेंबर से पैसा लेना चाहते हैं <clears throat> तो 73 का लॉ अट्रैक्ट होगा और पब्लिक से लेना चाहते हैं तो 76 का लॉ एप्लीकेबल होगा। अभी हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सेक्शन नंबर 73। देखिए 73 का जो लॉ है ना वो कब एप्लीकेबल होगा, अगर कोई कंपनी मेंबर से डिपॉजिट लेना चाहती है तो। तो पहले तो ये क्लियर कर दो, हर कंपनी को लॉ मेकर ने पावर दे दिया कि आप अपने मेंबर से डिपॉजिट ले सकते हो, लेकिन पब्लिक से डिपॉजिट हर कोई कंपनी नहीं ले सकती। पब्लिक से डिपॉजिट केवल एलिजिबल पब्लिक कंपनी ले सकती है। इसका मतलब क्या हुआ ये हम लोग बाद में बात करेंगे। चलिए पहले तो मेंबर के ऊपर बात करते हैं। 73 का लॉ, पहला पॉइंट तो ये बोल दिया कि अगर आपको पब्लिक से डिपॉजिट लेना है तो 76 को कंप्लाई करो। ठीक है सर, मतलब 73 के लॉ ने रेफर किसको कर दिया, पब्लिक से नहीं ले पाओगे आप पैसा, अगर पब्लिक से लेना चाहते हो तो हमको मत देखो, 76 को देखो। ठीक है, अगला पॉइंट है ये जो डिपॉजिट का जो लॉ है ना वो चार कंपनियों पे लागू नहीं होता। इसका मतलब क्या हुआ, ये चार कंपनियां हैं लेकिन इनको डिपॉजिट का लॉ एप्लीकेबल नहीं होता। मतलब क्या होता है, ये लोग किसी भी पर्सन से, चाहे मेंबर हो चाहे पब्लिक हो, किसी भी पर्सन से फ्रीली पैसा ले सकती है, इनके ऊपर डिपॉजिट का लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा। वो चार भाग्यशाली कौन लोग हैं देखो भाई, पहला पॉइंट है बैंकिंग कंपनी। अरे भैया बैंकिंग कंपनी को इसलिए एग्जेम्प्ट किया गया है क्योंकि बैंकिंग कंपनी को बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट एप्लीकेबल होता है, तो वो एक्ट उनको रेगुलेट कर रहा है ना, तो दो लॉ क्यों रेगुलेट करेंगे, तो इनको एग्जेम्प्ट कर दिया। दूसरा एनबीएफसी, तीसरा housing finance company, non banking financial company और हाउसिंग फाइनेंस कंपनी, ये तीन ऐसी कंपनी जिनको एग्जाम कर दिया गया कि आपको डिपॉजिट का लॉ आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होगा। और चौथा है अदर कंपनी, इन तीन के अलावा बाकी और भी कोई कंपनी हो सकती है जिनको सेंट्रल गवर्नमेंट आरबीआई से कंसल्ट करके प्रिस्क्राइब करेगा, तो उनको डिपॉजिट नहीं माना जाएगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं sir. Next, deposit from member. अब यहां पे क्या लिखा है लॉ में कि अगर कोई कंपनी अपने मेंबर से डिपॉजिट लेना चाहती है, आप बिल्कुल लो, लेकिन आपको सर्टेन कंडीशन से वो कंप्लाई करना पड़ेगा। तो अब हम बात करते हैं कि अपने खुद के मेंबर से, अपने खुद के मेंबर से अगर आप डिपॉजिट लेना चाहते हैं तो आपको किन किन कंडीशंस को कंप्लाई करना पड़ेगा। सबसे पहले बोला भैया ओआर पास करो, मतलब जनरल मीटिंग बुला के ओआर पास करो, पहले ओआर पास करो, मेंबर अगर ओआर पास करेंगे उसके बाद ही आप मेंबर से डिपॉजिट ले सकते हो। दूसरा नंबर, अब आपको क्या करना पड़ेगा, मेंबर को एक सर्कुलर इशू करना पड़ेगा। और ये जो मेंबर को जो सर्कुलर इशू करते हैं ना, ये इसका फॉर्म है डीपीटी वन। तो डीपीटी वन एक सर्कुलर है, जैसे, अ, शेयर इशू करने के लिए आपको प्रॉस्पेक्टस इशू करना पड़ता है ना, जिसमें आप अपने बारे में जानकारी देते हैं, बस वैसे ही मान लीजिए जो सर्कुलर का मतलब क्या हुआ, आप मेंबर को एक डॉक्यूमेंट इशू करेंगे जिसमें पूरी की पूरी टर्म्स एंड कंडीशन लिखी रहती है। तो पॉइंट नंबर टू हो गया, मेंबर को सर्कुलर देना पड़ेगा। पॉइंट नंबर थर्ड है, मेंबर को सर्कुलर देने के पहले, मेंबर को सर्कुलर देने के पहले तीस दिन के अंदर, अगले पहले तीस दिन के अंदर इस सर्कुलर की कॉपी आरओसी को फाइल करना पड़ेगा within thirty days before the issue of circular. इसका मतलब क्या हुआ सर, मान लेते हैं, मान लेते हैं अगर कंपनी, अगर कंपनी इकतीस मई को मेंबर को सर्कुलर देना चाहती है तो मेंबर को सर्कुलर देने के पहले आपको आरओसी को इसकी कॉपी देना पड़ेगा और फाइल कब तक करना पड़ेगा, within thirty days before the issue of circular. ये विद इन का मतलब हो गया ये वाला पीरियड, मतलब एक मई से लेकर इकतीस मई के बीच में इसकी कॉपी आपको आरओसी को फाइल करना पड़ेगा। मतलब दो मई को कर सकते हो, पांच मई को, दस मई को, पच्चीस मई को कर सकते हो, लेकिन अप्रैल मंथ में नहीं कर पाओगे, ठीक है, क्योंकि तीस दिन से पहले का हो जाएगा काम। चलो ठीक है सर, या आप इसको ऐसा भी बोल सकते हो, आरओसी को जिस दिन फाइल करोगे ना उसके अगले तीस दिन के अंदर मेंबर को उसको सर्कुलर की कॉपी दे दो। अगला पॉइंट है डीआरआर है, डिपॉजिट रिपेमेंट रिजर्व अकाउंट। आपको अगर कंपनी डिपॉजिट मेंबर से लेती है तो कंपनी के ऊपर एक जवाबदारी है, कंडीशन है कि कंपनी को, कंपनी को तीस अप्रैल तक, तीस अप्रैल तक बीस परसेंट डिपॉजिट का जो कि नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में रि-, रिपे होने वाले हैं उसका बीस परसेंट आपको करंट फाइनेंशियल ईयर के तीस अप्रैल तक आपको जमा करना पड़ेगा। इसका मतलब क्या हुआ सर, देखो मान लेते हैं ये फाइनेंशियल ईयर दो लेना पड़ेगा, एक है उन्नीस बीस और एक है फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस।
मान लेते हैं 2021 में कंपनी को 100 करोड़ रुपए का डिपॉजिट कंपनी ने लेके रखा था, उसका रिपेमेंट करना है, रिपेमेंट की डेट आ गई। <clears throat> तो लॉ क्या बोलता है, अगले फाइनेंशियल ईयर में जितना पैसा रिपे करना है, जैसे कि 100 करोड़, तो इस फाइनेंशियल ईयर में मतलब 30 अप्रैल 19 तक, <clears throat> 30 अप्रैल 19 तक 100 करोड़ का 20%, मतलब कितना हुआ, मिनिमम 20 करोड़ रुपए, 20 करोड़ से ज्यादा हो सकता है, कम नहीं हो सकता। मिनिमम 20 करोड़ रुपए आपको एक शेड्यूल्ड बैंक में एक अकाउंट ओपन करना पड़ेगा जिसका नाम होगा डिपॉजिट रिपेमेंट रिजर्व अकाउंट। ये आपको जमा करके रखना पड़ेगा। ओके, सेपरेट बैंक अकाउंट है ना, शेड्यूल बैंक। अगला पॉइंट देखिए, पांचवा नंबर, नो डिफॉल्ट। मतलब अगर आपको मेंबर से डिपॉजिट लेना है तो उस केस में आपको यह ध्यान रखना पड़ेगा कि कंपनी ने पहले कोई डिपॉजिट मेंबर से भी पहले भी लेके रखा था, उनका रिपेमेंट अभी तक नहीं किया, तो डिफ-, अगर डिफॉल्ट है पुराने डिपॉजिट का रिपेमेंट करने में तो आप नए डिपॉजिट नहीं ले पाएंगे। लेकिन एक सवाल है कि पुराने कोई डिपॉजिट का मैंने डिफॉल्ट किया था तो क्या मैं जिंदगी भर नहीं ले पाऊंगा? क्या मैंने पुराना डिपॉजिट डिले तो कर दिया, मान लो पेमेंट करना था 30 सितंबर को, लेकिन मैंने पेमेंट किया पर 2 महीने के बाद किया, तो डिफॉल्ट को मैंने ठीक कर दिया, डिफॉल्ट किया था पर ठीक कर दिया, तो अब मैं नया डिपॉजिट ले पाऊंगा कि नहीं ले पाऊंगा? तो बड़ा इंपॉर्टेंट कंडीशन है लॉ। लॉ क्या बोलता है, अगर डिफॉल्ट था और डिफॉल्ट को आपने ठीक कर दिया तो ठीक करने के तुरंत बाद डिपॉजिट नहीं ले पाओगे नए। आपको कितने साल तक रुकना पड़ेगा सर? 5 साल तक, सरकार बदलने, बदलने तक रुकना पड़ जाएगा। मतलब डिफॉल्ट करो ही मत भैया, अगर कर दिया ना डिफॉल्ट तो लॉ बोलता है पहले तो डिफॉल्ट ठीक करो, पर ऐसा नहीं कि डिफॉल्ट को ठीक करते ही तुरंत आप नए डिपॉजिट ले पाओगे। डिफॉल्ट को ठीक करने के बाद आपको अगले 5 साल तक वेट करना पड़ेगा। 5 साल डिफॉल्ट ठीक होने के 5 साल खत्म होंगे, इसके बाद आप डिपॉजिट ले पाओगे। अगला पॉइंट है सिक्योरिटी। जो डिपॉजिट हम लेते हैं वो सिक्योर्ड भी हो सकता है, अनसिक्योर्ड भी हो सकता है। अब लॉ यहां पे बोलता है अगर कंपनी ने कोई अनसिक्योर्ड डिपॉजिट लिया, डिपॉजिट एक्सेप्ट किया, या पार्शियली सिक्योर्ड। पार्शियली सिक्योर्ड का मतलब क्या हुआ, कंपनी ने मान लेते हैं 100 करोड़ का डिपॉजिट लिया और जो एसेट के सिक्योरिटी दी उसकी वैल्यू 60 करोड़ है, तो इसको मैं बोलूंगा पार्शियल सिक्योर्ड। तो यहां पे लॉ क्या बोलता है कि पार्शियली सिक्योर्ड नहीं, उसको भी अनसिक्योर्ड मानेंगे और इसको अनसिक्योर्ड मानेंगे, और जितने भी कंपनी सर्कुलर इशू करेगी ना अपने मेंबर को या कोई एडवर्टीजमेंट वगैरह इशू करेगा, हर जगह इस बात को अनसिक्योर्ड डिपॉजिट लिखना पड़ेगा ताकि मेंबर अलर्ट रहे कि भैया हम जो पैसा दे रहे हैं ना उसके ऊपर हमको कोई सिक्योरिटी नहीं है। नेक्स्ट है 7 नंबर, ये बोलता है सर सिंपल सी बात है कि जो भी डिपॉजिट कंपनी ने लेके रखा ना उसको टर्म्स एंड कंडीशन के हिसाब से रिपेमेंट कर दो। आपने बोला कि 2 साल में रिपेमेंट करेंगे तो 2 साल आएगा ना, उस समय पैसे वापस कर दो ब्याज के साथ। और आठवां नंबर, अगर कंपनी ने डिफॉल्ट कर दिया, मतलब डिपॉजिट का रिपेमेंट करना था, इंटरेस्ट का पेमेंट करना था, लेकिन कंपनी ने डिफॉल्ट किया, तो उस केस में जो डिपॉजिटर है वो ट्रिब्यूनल को कंप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। और वो जो ट्रिब्यूनल है ना वो कंपनी को ऑर्डर देगा कि आप इसका पेमेंट करो और जो भी इनको नुकसान हो उसका डैमेजेस का भुगतान करो। और आखिरी पॉइंट है, जो डीआरआरए अकाउंट आपने बनाया था ना, डिपॉजिट रिपेमेंट रिजर्व अकाउंट, उसका इस्तेमाल केवल किसमें करोगे, for the repayment of deposit. तो ये तो सिंपल है। तो ये हो गए सर 73 के जो कंडीशंस है।
ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है सर्कुलर। देखो सर्कुलर इससे रिलेटेड है, ये जो बात है ना जिसमें लिखा था कि मेंबर को डीपीटी वन का सर्कुलर इशू करना पड़ेगा। अब ये सर्कुलर के बारे में कुछ नियम बनाए गए, कुछ लॉ बनाए गए, उसको पढ़ते हैं क्या लिखा है। सबसे पहले बोला कि मेंबर को जो आप सर्कुलर भेजोगे ना वो registered post, electronic speed post या इलेक्ट्रॉनिक मोड से दे सकते हैं और उसका फॉर्म नंबर है डीपीटी वन। ये जो बात है ना, ये बात रूल में दी हुई है सर आपको कि इस रजिस्टर्ड पोस्ट, स्पीड पोस्ट या इलेक्ट्रॉनिक मोड, मतलब बहुत सिंपल है सर, ईमेल कर दो आप, चलेगा, डीपीटी वन फॉर्म होना चाहिए। अगला पॉइंट है, आप इसको चाहें तो पब्लिश भी कर सकते हैं सर्कुलर को। आपको लगता है कि सबको बताना है तो आप पब्लिश भी कर दो। और ये पब्लिकेशन हमेशा दो न्यूज़पेपर में होता है, एक इंग्लिश दूसरा वर्नाकुलर। तीसरा पॉइंट है, इसके साथ मतलब ये जो आप सर्कुलर भेजोगे ना तो सर्कुलर के साथ आपको ऑडिटर का एक सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा, ठीक है। और ये जो सर्टिफिकेट में ऑडिटर क्या लिखेगा, क्या सर्टिफाई करेगा, वो लिखेगा कि हमने कोई, मतलब इस कंपनी ने पुराने डिपॉजिट का रिपेमेंट करने में कोई डिफॉल्ट नहीं किया है, और अगर डिफॉल्ट किया भी था ना तो इसको डिफॉल्ट को ठीक करके पांच साल खत्म हो चुके हैं, मतलब ऑडिटर का इंटरफेरेंस आ गया यहाँ पे। अगला पॉइंट है, ये जो सर्कुलर है ये सर्कुलर बीओडी के नाम से इशू किया जाएगा, ठीक है सर, कंपनी के मालिक तो वही है। अगला पॉइंट है वैलिडिटी पीरियड, मतलब आपने जो सर्कुलर इशू कर दिया वो कब तक वैलिड होगा, उसके बेस पे कब तक पैसा ले पाएंगे। तो यहाँ पे लॉ में दो टाइम लिमिट दी है और ऊपर में क्या लिखा, विच एवर इज अर्लियर। तो दो टाइम लिमिट है, दोनों में जो भी टाइम लिमिट अर्लियर है वहां तक वो सर्कुलर वैलिड होगा, मतलब वहां तक आप पैसा ले पाएंगे उस सर्कुलर के बेस पे। वो टाइम लिमिट क्या है, up to six month from the end of the financial year. जब आपका फाइनेंशियल ईयर एंड हुआ उसके छह महीने तक, मान-, मतलब मान लीजिए आपने फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस में, अ, सर्कुलर इशू किया तो उन्नीस बीस एंड कब होगा, इकतीस मार्च को, तो वहां से छह महीने मतलब तीस सितंबर, तो तीस सितंबर तक वैलिड हो गया पहला। और दूसरा नंबर क्या बोला, financial state laid in AGM, <clears throat> या जिस समय आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपने एजीएम में रखा, मान लो आपने एजीएम किया पंद्रह सितंबर को, <clears throat> उसमें आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट रखा, तो ऊपर में क्या लिखा, which ever date is earlier, मतलब हमारा सर्कुलर कब तक वैलिड होगा, पंद्रह सितंबर तक, तीस सितंबर या पंद्रह सितंबर, विच एवर इज अर्लियर। या अगला पॉइंट क्या बोला, अगर एजीएम कंपनी ने किया ही नहीं तो उस केस में लेटेस्ट डेट जहां पे एजीएम हो जाना चाहिए, ठीक है। तो ये जो भी डेट होगा, एजीएम रखा तो एजीएम की डेट, एजीएम नहीं रखा तो लास्ट डेट जहां पे एजीएम हो जाना चाहिए था, तो कोई भी रिलेवेंट डेट, ये दो डेट को आपको कंपेयर करना है, which ever date is earlier, यहां तक का सर्कुलर आपका वैलिड होगा। और आखिरी पॉइंट है, हर साल आपको सर्कुलर, अ, नए डिपॉजिट लेने हैं ना, तो हर साल आपको नया सर्कुलर इशू करना पड़ेगा। चलिए अब ये इंपॉर्टेंट बात करते हैं सर कंपनी के बारे में, इसके बारे में रूल्स है, एक्ट से बाहर आ गए अपन। अब हम रूल्स के बारे में बात करते हैं। रूल का नाम है the companies acceptance of deposit rules 2014। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें दी हुई है, चलो मैं इंपॉर्टेंट बताते भी जाऊंगा जो एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला है सर टर्म, मतलब डिपॉजिट कितने पीरियड का हो सकता है, तो लॉ में बोल दिया जो डिपॉजिट है मिनिमम छह महीने का, मैक्सिमम छत्तीस महीने का होगा।
6 महीने से कम का नहीं, 36 महीने से ज्यादा का नहीं हो सकता। लेकिन फिर लॉ मेकर ने एक एक्सेप्शन डाल दिया कि ठीक है भैया 6 महीने से कम का चाहिए ना शॉर्ट टर्म के लिए आपको, हम दे देंगे आपको, लेकिन हाँ कंपनी तुम ध्यान रखना 3 महीने से कम का डिपॉजिट लेना ही मत। मतलब डिपॉजिट जो है ना वो 3 से 6 महीने का पीरियड का ले भी सकते हैं, लेकिन लॉ मेकर ने एक लिमिट फिक्स कर दिया कि 3 से 6 महीने वाला जो डिपॉजिट है ना वो मैक्सिमम कितना ले पाओगे आपकी कंपनी का paid up capital freeze और सिक्योरिटी प्रीमियम का 10% तक। तो कुल मिला के लॉ में क्या बोल दिया कि 6 महीने से 36 महीने का तो डिपॉजिट ले ही पाओगे, पर 6 महीने से कम का भी ले सकते हो, पर 3 महीने से कम का नहीं हो, हो सकता। और वो कितना ले पाओगे, 10% of paid up capital freezer and security premium. एक अच्छी बात यह है कि पूरे डिपॉजिट में आपको जब भी परसेंट दिया रहेगा ना वो परसेंट हमेशा कैलकुलेट होगा paid up capital freezer security premium पर। और एक नोट में लिखा है कि deposit can not be repayable on demand, ऐसा तो हो ही नहीं सकता ना। आपने क्या किया, आपने कंपनी ने डिपॉजिट ले लिए 50 करोड़ के और डिपॉजिटर को क्या बोला कि आप जब बोलोगे पैसा दे देंगे, ये तो गलत है ना। 6 महीने से 36 महीने का पीरियड फिक्स होना चाहिए आपका। अगला पॉइंट है जॉइंट नेम, क्या जॉइंट नाम से लोग डिपॉजिट कर सकते हैं क्या? आंसर है यस, मैक्सिमम 3 लोगों के नाम से डिपॉजिट एक्सेप्ट हो सकता है, वो लोग डिपॉजिट कर सकते हैं। अगला पॉइंट है सर लिमिट, इसको बाद में डिस्कस करेंगे अपन, अलग से चार्ट बना के रखा है मैंने। अगला पॉइंट है डिपॉजिट पे कंपनी इंटरेस्ट कितना देगा, या डिपॉजिट जब लेते हैं तो बीच में कोई मीडिएटर होते हैं, ब्रोकर्स होते हैं, उनको ब्रोकरेज कितना दे सकती है कंपनी। तो यहाँ पे लॉ ने बोला, यहाँ पे लॉ ने कुछ स्पेसिफाई नहीं किया रेट, पर क्या बोला कि आरबीआई एनबीएफसी के लिए जो रेट ऑफ इंटरेस्ट तय करती है और जो ब्रोकरेज तय करती है उससे ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट और ब्रोकरेज नहीं हो सकता। नेक्स्ट पॉइंट नंबर 6 पे आइए, <clears throat> सॉरी पॉइंट नंबर 5 देख लेते हैं, डिपॉजिट ट्रस्टी के बारे में। डिपॉजिटर ट्रस्टी के बारे में जब भी कोई कंपनी सिक्योर डिपॉजिट लेती है तो लॉ ये बोलता है कि सिक्योरिटी क्रिएट करने के लिए आपको डिपॉजिट ट्रस्टी अपॉइंट करना पड़ेगा, डिपॉजिटर का ट्रस्टी अपॉइंट करना पड़ेगा, डिपॉजिट ट्रस्टी हो गए वो। तो वो जो सिक्योरिटी है ना, <clears throat> कंपनी मान लीजिए 100 करोड़ का डिपॉजिट ले रही है और अपनी बिल्डिंग सिक्योरिटी के रूप में दे रही है, तो अब ये बिल्डिंग किसके फेवर में सिक्योरिटी क्रिएट करेगी? क्या इतने सारे डिपॉजिटर के फेवर में? आंसर है नो। वो जो डिपॉजिट ट्रस्टी ना उसके फेवर में, अ, जो चार्ज है वो क्रिएट किया जाता है। अगला पॉइंट है, लेकिन आप जिसको ट्रस्टी बनाना चाहते हैं ना उनकी रिटर्न कंसेंट लेना पड़ेगा, बिना उनसे पूछे थोड़ी उसको आप ट्रस्टी बना दोगे। तो ये दो पॉइंट हो गए। मतलब कुल मिला के ना ट्रस्टी तभी अपॉइंट करना है जब कंपनी सिक्योर डिपॉजिट लेती है और, अ, अपॉइंट करने के पहले उसकी रिटर्न कंसेंट लेना पड़ेगा। अगला पॉइंट है सर, अब आपको डिपॉजिट ट्रस्ट डीड बनाना पड़ेगा। डिपॉजिट ट्रस्ट डीड क्या हो गया, एक एग्रीमेंट हो गया कंपनी और डिपॉजिट, अ, डिपॉजिटर्स के बीच में। ये जो debenture sorry deposit trust deed है ना उसका फॉर्म होता है डीपीटी 2। डीपीटी 1 सर्कुलर का हो गया, डीपीटी 2 है डिपॉजिट ट्रस्ट डीड के बारे में, और ये आपको सर्कुलर इशू करने के पहले बनाना पड़ेगा ट्रस्ट डीड, और कब तक बनाना पड़ेगा, कम से कम 7 दिन के पहले।
जिस दिन कंपनी मेंबर को सर्कुलर दे रही है उसके कम से कम सात दिन के पहले, उसके कम से कम सात दिन के पहले डिपॉजिट ट्रस्ट डीड बन जानी चाहिए, ठीक है। अगला पॉइंट देखो, डिस्क्वालिफिकेशन, मतलब किनको ट्रस्टी अपॉइंट नहीं कर सकते, इंपॉर्टेंट। भाई देखो आपको ये जरूर पता, पढ़ना पूरा है, लेकिन आपको ये हमेशा पता रहना चाहिए कि क्या ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्या कम इंपॉर्टेंट है। तो अगला पॉइंट इंपॉर्टेंट, आप किसको ट्रस्टी अपॉइंट नहीं कर पाओगे, तो पहले में लिखा है कोडे ऑफ कैश। अरे ये क्या है कोडे ऑफ कैश? कैश का मतलब ये चार कंपनी है सर, चार कंपनी के चार लोगों को आप ट्रस्टी अपॉइंट नहीं कर पाओगे। <clears throat> चार कंपनी कौन सी है? C for company, A for उसकी associate company, S for subsidiary company, H for holding company. हमारी खुद की कंपनी, हमारी एसोसिएट कंपनी, हमारी सब्सिडी कंपनी, हमारी होल्डिंग कंपनी, इन चार कंपनियों के चार लोगों को, चार लोग कौन है? की managerial person, officer, director, employ, इन लोगों को आप ट्रस्टी अपॉइंट नहीं कर पाओगे। अगला पॉइंट है डिपॉजिटर। हमारी कंपनी का जो डिपॉजिटर है ना उसको ट्रस्टी अपॉइंट नहीं कर पाओगे, वो इंडिपेंडेंट नहीं है सर। अगला पॉइंट है इन सब के रिश्तेदार। <clears throat> पॉइंट नंबर वन में, ये पॉइंट नंबर वन में जितने भी लोग हैं इनके रिलेटिव को भी ट्रस्टी अपॉइंट नहीं कर पाओगे। अगला पॉइंट है इंडेटेड, मतलब डेटर है, एक डेटर है, किसका डेटर है? कैश का डेटर है। कैश का मतलब क्या? हमारी कंपनी, हमारी एसोसिएट कंपनी, हमारी सब्सिडी कंपनी, हमारी होल्डिंग कंपनी, इन चार कंपनी का के जो डेटर्स हैं उनको भी हम ट्रस्टी अपॉइंट नहीं कर पाएँगे। और यहां पर एक पांचवी नाम है को सब्सिडी, मतलब हमारी होल्डिंग की कोई और सब्सिडी है ना, हमारी होल्डिंग है कोई, हमारी होल्डिंग की कोई और सब्सिडी है, तो उस सब्सिडी कंपनी के डेटर को भी हम लोग ट्रस्टी अपॉइंट नहीं कर पाएँगे। अगला पॉइंट है मटेरियल पिक्यूनरी रिलेशनशिप। अगर किसी पर्सन का हमारी कंपनी के साथ कोई मॉनेटरी रिलेशनशिप है तो हम उसको ट्रस्टी अपॉइंट नहीं कर पाएँगे। और गारंटर, मतलब किसी ने डिपॉजिट का रिपेमेंट करने की गारंटी दी है तो जो गारंटर है उसको हम लोग ट्रस्टी अपॉइंट नहीं कर पाएँगे। तो ये डिस्क्वालिफिकेशन हो गया। अगला पॉइंट देखिए रिमूवल। अगर ट्रस्टी को हटाना चाहते हैं, निकालना चाहते हैं तो कैसे निकाल सकते हैं भाई? पहला तो बोला आपको बोर्ड मीटिंग कॉल करना पड़ेगा, और इस बोर्ड मीटिंग में सारे डायरेक्टर अगर कंसेंट देंगे, मतलब बोर्ड मीटिंग में जितने डायरेक्टर प्रेजेंट है, मान लो दस डायरेक्टर है, मीटिंग में सात लोग आए, तो सातों के सातों अगर बोलेंगे कि इसको हटाओ, हम हटाना चाहते हैं, तभी हट पाएगा। ऑल, ऑल डायरेक्टर कंसेंट चाहिए। और एक सबसे खास बात है, अगर इस कंपनी में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है, कुछ कंपनियाँ होती है जैसे कि लिस्टेड कंपनी, उनको इंडिपेंडेंट डायरेक्टर अपॉइंट करना कंपलसरी है। तो अगर इस कंपनी में कोई इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है तो उस मीटिंग में कम से कम एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर प्रेजेंट होना ही चाहिए। मतलब अगर आपकी कंपनी में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है पर मीटिंग में वही नहीं आए इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, तो आप हटा नहीं पाओगे। तो मीटिंग में भले दूसरे डायरेक्टर नहीं आएँगे तो चलेगा, पर उसको आना पड़ेगा, वो आएगा और वो भी हटाने के फेवर में वोट देगा कि हम हटाना चाहते हैं, क्योंकि हटाने के लिए तो सबको फेवर में देना पड़ेगा ना। एक ने भी बोल दिया कि नहीं हटाना है तो नहीं हट पाएगा। चलिए आगे बढ़िए। पॉइंट नंबर सिक्स, अब जो डिपॉजिट करना चाहते हैं लोग कंपनी में पैसा, तो एक ड्यूटी है कि वो एप्लीकेशन फॉर्म कंपनी को जमा करेंगे प्रिस्क्राइब फॉर्म में। कंपनी जो भी फॉर्म प्रिस्क्राइब करती है तो उसी फॉर्म में आपको एप्लीकेशन भर के कंपनी को देना पड़ेगा और उनको एक डिक्लेरेशन देना पड़ता है। जो भी डिपॉजिट करने वाले ना, मतलब जो, जो डिपॉजिट करते हैं ना उनको बोलते हैं डिपॉजिटर। तो वो जो डिपॉजिटर है ना वो कंपनी को डिक्लेरेशन देते हैं और उसमें क्या बोलते हैं कि ये जो पैसा है ना ये हमने कहीं से बोरो करके आपको नहीं दिया। मतलब कुल मिला के डिपॉजिटर अपने खुद के पैसों को ही डिपॉजिट कर पाएंगे, कहीं से लोन लाकर आप किसी कंपनी को पैसा डिपॉजिट नहीं दे सकते। अगला पॉइंट है नॉमिनी। हम चाहें तो नॉमिनी अपॉइंट कर सकते हैं। नॉमिनी का मतलब क्या हो गया, डेथ के बाद ये जो डिपॉजिट का जो पैसा है वो किसको मिलेगा, वो आप अपॉइंट कर सकते हो। अगला पॉइंट है डिपॉजिट रिसीट। भाई सीधी सी बात है, लोगों ने कंपनी को पैसा दिया, अब कंपनी उनको रसीद इशू करेगा ना, तो लॉ में बोलता है कि, कि कंपनी को जिस दिन डिपॉजिट का मिला पैसा मिला कैश में, या अगर लोगों ने चेक से दिया, नॉर्मली चेक से ही होता है, तो जिस दिन वो चेक रियलाइज हुआ मतलब क्लियर हुआ, वहां से 21 दिन के अंदर <clears throat> वहां से 21 दिन के अंदर आपको डिपॉजिट रिसीट डिपॉजिटर को देना पड़ेगा। और ये जो डिपॉजिट रिसीट है ना उसको साइन कौन करेगा, तो यहां पे लिखा है कंपनी का जो भी ऑथराइज ऑफिसर है वो साइन करेगा। उसमें डिपॉजिट की कुछ डिटेल डाल देगा, मतलब, अ, डिपॉजिटर का नाम क्या है, कितना पैसा दिया, क्या टर्म है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, ये कुछ बातें डिपॉजिट रिसीट में लिखी जाती है। अगला पॉइंट है रजिस्टर ऑफ डिपॉजिट। मतलब कंपनी जैसे रजिस्टर ऑफ मेंबर मेंटेन करता है ना, वैसे ही कंपनी को रजिस्टर ऑफ डिपॉजिट भी मेंटेन करना पड़ता है। तो इसके बारे में लॉ क्या देखो, इस रजिस्टर के बारे में सबसे पहले बोला कि भैया ये जो रजिस्टर है आपको रजिस्टर ऑफिस में मेंटेन करना पड़ेगा और उसमें बहुत सारे डिटेल होता है, जैसे कि उनका नाम क्या है, एड्रेस क्या है, पेन क्या है, कितना अमाउंट है, टर्म क्या है, इंटरेस्ट क्या है, सिक्योरिटी क्या है, अगर वो डिपॉजिटर माइनर है तो उसका गार्जियन कौन है, ये सारी की सारी पेमेंट मैंडेट क्या होगा, इंटरेस्ट कब दिया जाएगा, ड्यू डेट क्या होगा, ये सारी की सारी बातें आपको डिपॉजिट के रजिस्टर में मेंटेन करना पड़ेगा। अगला पॉइंट है इसमें एंट्री कब तक करना है, रजिस्टर में एंट्री कब करना, तो लॉ बोलता है within 7 days of issuing DR. अब जरा कनेक्ट करना, ये दोनों को कनेक्ट कीजिएगा सर आपस में। डीआर जो होता है ना वो कब इशू करते हो आप, जिस दिन आपको पैसा मिला या चेक रियलाइज हुआ वहां से 21 दिन के अंदर। फिर लॉ क्या बोलता है, जिस दिन आपने डीआर इशू कर दिया ना उसके 7 दिन के अंदर, उसके 7 दिन के अंदर आपको, आपको रजिस्टर में एंट्री करना पड़ेगा। ये एमसीक्यू में भी क्वेश्चन आते हैं। और ये जो, जो, अ, ये जो रजिस्टर है ना उसको ऑथेंटिक कौन करेगा, तीन लोग कर सकते हैं, director, secretary, authorise person. Company का डायरेक्टर या कंपनी का सेक्रेटरी या ऑथराइज पर्सन। नेक्स्ट पॉइंट है प्रिजर्व करना, मतलब रजिस्टर को कब तक संभाल के रखना पड़ेगा। तो लॉ क्या बोलता है, जिस दिन ले-, रे-, रजिस्टर में जो लेटेस्ट एंट्री है वहां से 8 साल तक मिनिमम आपको संभाल के रखना पड़ेगा। रजिस्टर में जिस फाइनेंशियल ईयर में, मतलब आपने रजिस्टर में जो एंट्री की ना, वो जिस फाइनेंशियल ईयर की एंट्री आपने पास की है वहां से अगले 8 साल तक मिनिमम आपको संभाल के रखना पड़ेगा। इसका मतलब क्या हुआ भैया, आपने रजिस्टर और डिपॉजिट मेंटेन किया, मान लो आप जो, अ, उसमें एंट्री कर रहे हैं उसमें एंट्री मान लो 30 सितंबर 14 की भी है और एक एंट्री आपने किया 15 मई 2017, ये एंट्री आपने पास किया, तो लेटेस्ट एंट्री मतलब ये हो गई। और ये कौन सा फाइनेंशियल ईयर हो गया, 17-18। तो लॉ क्या बोलता है, 17-18 खत्म होने के बाद अगले 8 साल, 18 के बाद अगले 8 साल तक मिनिमम आपको ये रजिस्टर को संभाल के रखना पड़ेगा। ठीक है, 18 से आप काउंट कर लो, 18, 19, 19, 20 ऐसे करके काउंट कर लो, मिनिमम 8 साल तक आपको संभाल के रखना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं, premature repayment. Premature repayment का मतलब क्या हुआ, समय से पहले पेमेंट मांगना। भाई मान लो डिपॉजिटर ने कंपनी को 3 साल का पैसा दिया था, डिपॉजिट दिया था, क्या डिपॉजिटर कंपनी को बोल सकते हैं 2 साल के बाद हमको पैसा दो? आंसर है यस। तो ये लॉ इसी के बारे में देखो क्या बोलता है, अगर डिपॉजिटर रिक्वेस्ट करता है कंपनी को, लेकिन वो रिक्वेस्ट कब कर सकता है, after 6 month but before maturity date. मतलब पक्का है, आज आपने डिपॉजिट दिया, 2 महीने के बाद बोल गए मेरे को पैसा दो, नहीं मिलेगा। <coughs> आपका जो रिक्वेस्ट हो 6 महीने के बाद ही होना चाहिए। तो 6 महीने के बाद डिपॉजिटर को ये पावर दे दिया कि आप अपने पैसा का, पैसों को वापस मांग सकते हैं, लेकिन कंपनी को ये बोला कि आप वो जो पैसा पहले मांग रहे हैं ना तो थोड़ा पेनल्टी लगाओ, 1% ब्याज कम दो। ठीक है, तो ब्याज जो है ना वो 1% कम कर दिया जाएगा। जैसे कंपनी ने बोला 8% ब्याज देंगे, तो जब तक डिपॉजिट चलेगा 8% देना पड़ेगा, लेकिन आपने जो लोगों ने पहले पैसा मांग लिया उसको 7% का ब्याज दो। और आखिरी पॉइंट है कि जब आप, अ, कैलकुलेट करोगे ना पीरियड का इंटरेस्ट देने के लिए, तो 6 महीना या उससे ज्यादा का पीरियड है तो उसको 1 साल काउंट करेंगे, और 6 महीने से कम का पीरियड है तो उसको इग्नोर कर दो। मतलब राउंड ऑफ करना है। जैसे अगर 1 साल 3 महीने का पीरियड है तो it will be counted as 1, 1 साल का इंटरेस्ट दो गया, पर 1 साल 7 महीने हुआ तो आपको 2 साल का के बराबर का जो इंटरेस्ट है वो आपको पे करना पड़ेगा। नेक्स्ट अगला पॉइंट है no right to alter terms and condition which is prejudicial to depositor. इसका मतलब क्या हुआ कि अगर, अगर कंपनी ने, कंपनी अपने टर्म्स एंड कंडीशन में ऐसा कोई बदलाव नहीं कर सकता जो डिपॉजिटर के इंटरेस्ट के अगेंस्ट में, ठीक है, मतलब उसके फेवर में आप कुछ चेंजेस कर सकते हैं, पर ऐसा कोई टर्म्स जो उनके अगेंस्ट में ये बदलाव करना मुम-, मुमकिन नहीं है। मतलब ऐसा मान लो जैसे कंपनी ने बोला 10% ब्याज देंगे, अब कंपनी बाद में उसको 11% करना चाहती है कर ले, पर 9% नहीं कर सकती क्योंकि उनके लिए नुकसानदायक हो जाएगा, तो ये अलाउड नहीं है। <clears throat> नेक्स्ट देखिए 30 नंबर, अच्छा सॉरी इधर देख लेते हैं सर, पहले 11 number, return of deposit in DPT 3। <clears throat> Her company को डिपॉजिट का एक रिटर्न आरओसी को फाइल करना पड़ता है। भाई जितने भी रिटर्न होते हैं किसको फाइल होते हैं, आरओसी को। तो आरओसी को डीपीटी 3 रिटर्न का फॉर्म नंबर है डीपीटी 3, ये फाइल करना पड़ेगा। कब फाइल करना पड़ता है सर? हर साल के 30 जून को, और ये ऑडिटेड होना चाहिए, और इसमें जानकारी कब तक होगी, 31 मार्च। मतलब इसको सिंप्लीफाइड शब्दों में ऐसा समझे, हर कंपनी को हर साल जब आपका फाइनेंशियल ईयर एंड होगा, मान लो 31 मार्च 2021 को आपको फाइनेंशियल ईयर एंड हुआ, तो 31 मार्च 2021 की जो दिन जो, जो इंफॉर्मेशन है वो आपको आरओसी को देना पड़ेगा। और ये कब तक देना पड़ेगा? अगले 3 महीने के अंदर। और अगला 3 महीने कब हो गया? 30 जून 2021। <clears throat> और ये जो आप रिटर्न दो, दोगे ना आरओसी को, वो ऑडिटेड होना चाहिए, मतलब ऑडिटर का साइन होना चाहिए तभी वो वैलिड होगा। तो ये हर साल हर कंपनी को डीपीटी थ्री आरओसी को फाइल करना पड़ता है। कब तक फाइल करना पड़ेगा? 30 जून, मतलब 3 महीने तक। अगला पॉइंट इधर आइए, हाँ 30 नंबर देखो क्या लिखा है, disclosure in financial statement in notes. मतलब जो भी कंपनी अपना बैलेंस शीट पीएल बनाती है उसके बाद में नोट्स बनते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट नोट्स होते हैं, तो उस नोट्स में कंपनी को दो बातें बतानी पड़ती है। अगर पब्लिक कंपनी ने डायरेक्टर से डिपॉजिट लिया तो बताना पड़ेगा कि हमारे कंपनी ने डायरेक्टर से इतने रुपए का डिपॉजिट लिया है। और प्राइवेट कंपनी दो लोग से ले सकती है, डिपॉजिट्स और रिलेटिव से, तो यह बताना पड़ेगा कि हमने डायरेक्टर से इतना और उनके रिलेटिव से इतना पैसा लिया है। अब ये दोनों हालाँकि डिपॉजिट नहीं है, याद करो अपने नेगेटिव लिस्ट में पढ़ा था, लेकिन ये जानकारी डिस्क्लोजर के रूप में आपको बताना पड़ेगा। और आखिरी पॉइंट है सर पेनल इंटरेस्ट, मतलब अगर डिपॉजिट का आपने रिपेमेंट टाइम पर नहीं किया तो मतलब डिपॉजिट क्या हो गया, ओवर ड्यू। 30 सितंबर को पेमेंट करना था, आपने 3 महीने के बाद पेमेंट किया, डिले किया, तो आपको पेनल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा 18% पर एनम। तो नॉर्मल इंटरेस्ट के साथ आपको पेनल्टी का भी आपको पे करना पड़ेगा। तो ये हो गया सर रूल्स। और अब हम बात करते हैं most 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 important deposit कितना कोई कंपनी ले सकता है उसका पूरा लिमिट के बारे में। आइए स्टार्ट करते हैं। चलिए, डिपॉजिट का लिमिट कंपनी को 6 भाग में डिवाइड किया गया है, ऐसा दिमाग में रखिए। 3 पब्लिक कंपनी है, 3 प्राइवेट कंपनी है। सबसे पहले क्या लिखा है, एलिजिबल पब्लिक कंपनी, दूसरा लिखा है अदर पब्लिक कंपनी, और तीसरा लिखा है specified public company, IFSC public company. ये तीनों पब्लिक कंपनी है। इसके बाद में आप देखोगे ना <clears throat> तो 3 प्राइवेट कंपनी है, पहला प्राइवेट कंपनी, तीस, दूसरा प्राइवेट कंपनी और तीसरा स्टार्टअप प्राइवेट कंपनी। ठीक है, तो चलिए वन बाय वन लिमिट पढ़ते हैं क्या क्या लिखा है। पहला बोला एलिजिबल पब्लिक कंपनी, तो हमने बात किया था, इसका लॉ भी बचा हुआ है 76 का। तो एलिजिबल पब्लिक कंपनी अगर कोई है तो मैं बता दूँ एलिजिबल पब्लिक कंपनी किसको बोलते हैं। देखो ये पहला ही पॉइंट है, एलिजिबल पब्लिक कंपनी का मतलब होता है एक ऐसी पब्लिक कंपनी जो दो में कोई भी एक कंडीशन पूरी करे। वो दो कंडीशन क्या है, पहला या तो नेटवर्थ 100 करोड़ या उससे ऊपर हो, और या फिर और बढ़े टर्नओवर 500 करोड़ या उससे ऊपर है। मतलब सीधी सी बात है, अगर कोई एक पब्लिक कंपनी है जिसकी नेटवर्थ 100 करोड़ या उससे ज्यादा की है और या फिर उसका टर्नओवर 500 करोड़ या उससे ज्यादा है, मतलब दोनों में कोई भी एक कंडीशन अगर पब्लिक कंपनी फुलफिल करती है तो उस पब्लिक कंपनी को क्या बोलेंगे, एलिजिबल पब्लिक कंपनी। तो अब ये एलिजिबल पब्लिक कंपनी के बारे में क्या बोलता है लॉ, एलिजिबल पब्लिक कंपनी कितना डिपॉजिट ले सकती है अपन उसके ऊपर बात करें तो एलिजिबल पब्लिक कंपनी को फिर से दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, नॉन गवर्नमेंट, दूसरा गवर्नमेंट। मतलब एलिजिबल पब्लिक कंपनी अगर नॉन गवर्नमेंट है तो क्या होगा और गवर्नमेंट है तो क्या होगा। तो सबसे पहले क्या बोला, अगर एलिजिबल पब्लिक कंपनी एक नॉन गवर्नमेंट कंपनी है तो ये अपने मेंबर्स से ज्यादा से ज्यादा 10% ले सकते हैं और आउटसाइडर या पब्लिक से 25% ले सकते हैं मैक्सिमम। मतलब दो अलग-अलग लिमिट दी हुई है। तो अब एक कुछ छोटे-छोटे से सवाल ले लेता हूं। अ, ये जो पब्लिक, ये जो non government eligible public company है, क्या ये अलाउड होगा क्या? मतलब कुल मिला के देखा जाए तो कितना हो गया, 35%।
तो अब एक क्वेश्चन है मेरा, इन्होंने क्या किया, 5% मेंबर से और 30% पब्लिक से लिया, क्या ये वैलिड होगा क्या? आंसर है नो, क्योंकि दोनों की लिमिट देखना पड़ेगा, मेंबर से 10 से ज्यादा नहीं और पब्लिक से 25 से ज्यादा नहीं। आपने यहां 30 ले लिया ना, ये गलत है। अगला एग्जांपल, मान लो मेंबर से ले लिया 15% और पब्लिक से ले रहे हो 10%, ये भी गलत नहीं है क्योंकि मेंबर से 10% ज्यादा आप नहीं ले पाओगे, तो ये लिमिट ध्यान रखना है। अगला पॉइंट है गवर्नमेंट। अगर एलिजिबल पब्लिक कंपनी कोई गवर्नमेंट कंपनी है तो लॉ क्या बोलता है, आप कितना ले सकते हैं, मेंबर और आउटसाइडर दोनों से मिला के 35% तक ले सकते हैं आप मैक्सिमम, मेंबर आउटसाइडर दोनों से मिला के, मतलब यहां पे कोई ब्रेकअप नहीं है। आप मेंबर से पूरा 35 ले लो, पूरा पब्लिक से 35 ले लो, मेंबर से 15, पब्लिक से 10 ले लो, 10 15 कुछ भी कर सकते हैं आप, ये अलाउड है। अगला पॉइंट है sir other public company. Other public company मतलब एक नॉर्मल पब्लिक कंपनी जो एलिजिबल नहीं है, तो इनको क्या बोला, अब एक बात तो पक्का है सर, पब्लिक से केवल कौन, कौन पैसा ले सकता है, एलिजिबल पब्लिक कंपनी, तो बाकी लोग तो ले नहीं सकते। मतलब अब हम जितने भी नाम पढ़ने वाले इन सारी कंपनियों को, इनको पब्लिक से तो पैसे लेने का अधिकार है ही नहीं। तो ये क्या बोला, ये अदर पब्लिक कंपनी केवल मेंबर से ले सकती है और कितना ले पाएगी, मैक्सिमम 35% ले पाएगी, ठीक है। अब आईएफएससी पब्लिक कंपनी अगर है तो वो अपने मेंबर से ले पाएगी, लेकिन कितना, 100%, ये मेंबर से 100% तक ले पाएगी। आगे बढ़ते हैं प्राइवेट कंपनी, जो प्राइवेट कंपनी है वो अपने मेंबर से कितना ले पाएगी, केवल मेंबर से ले पाएगी और कितना ले पाएगी, 100%। अब एक चीज ऐसा भी ध्यान रखो, ये देखो, ये शुरू की दो कंपनियों को बोला कि तुम 35% लो, अगली दो कंपनियों को क्या बोला, तुम अपने मेंबर से लो 100% तक लो, ठीक है। अगला पॉइंट देखो, <clears throat> प्राइवेट कंपनी, अब ये मतलब एक तो ये नॉर्मल प्राइवेट कंपनी हो गई, दूसरा हो गया ऐसी प्राइवेट कंपनी जो तीन कंडीशन सेटिस्फाइड करती है। अब ये जो बात की दो कंपनी ना, ये दोनों कंपनी, इनको क्या बोला, आप अनलिमिटेड डिपॉजिट ले सकते हैं, आपके लिए कोई लिमिट नहीं है। मतलब जो एक नॉर्मल प्राइवेट कंपनी है ना, वो तो केवल अपनी paid up capital freeze और सिक्योरिटी प्रीमियम को जोड़ेंगे, ये जितने भी परसेंट है ना, ये सारे के सारे परसेंट किसके ऊपर निकलेगा, paid up capital freeze और सिक्योरिटी प्रीमियम, चाहे 10% हो, 25% है, 35% है, 100% है, कुछ भी है, कंपनी चेक करेगा अपना paid up capital plus freezer plus security premium, total मारेगा इसका 100% तक, मतलब उतना ही, तीनों के मिला के टोटल अगर 5 करोड़ है तो कंपनी अपने मेंबर से 5 करोड़ तक का डिपॉजिट ले सकती है। लेकिन दो ऐसी प्राइवेट कंपनियां हैं जिनको क्या बोला है कि आप अपने मेंबर से अनलिमिटेड पैसा ले सकते हो, मतलब आपकी पेड अप कैपिटल वगैरह का टोटल 5 करोड़ है, लेकिन आप चाहो तो मेंबर से आप 50 करोड़ तक भी डिपॉजिट ले सकते हो, देयर इज नो लिमिट, ठीक है। तो वो दो कौन सी कंपनी है भाई देखते हैं जिनको बोला अनलिमिटेड ले लो आप, ये देखो दोनों में। अगला देखिए प्राइवेट कंपनी, अगला आप देखिए दो ऐसी कंपनियां जो अनलिमिटेड डिपॉजिट ले सकती है, वो कौन कौन सी कंपनी है?
पहला, एक ऐसी प्राइवेट कंपनी जो तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड करे, तीनों, एक दो तीन, ये तीनों कंडीशन अगर कोई प्राइवेट कंपनी सेटिस्फाइड करेगी तो वो अनलिमिटेड डिपॉजिट ले सकती है अपने मेंबर से। अब ये तीन कंडीशन क्या देखो, पहला कंडीशन क्या बोला कि ये जो प्राइवेट कंपनी है ये किसी भी दूसरी कंपनी की न तो एसोसिएट है ना सब्सिडी है, ठीक है। सेकंड नंबर क्या बोला, इस कंपनी की जो बोरोइंग है, किससे बोरोइंग, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, बैंक और बॉडी कॉर्पोरेट। कंपनी की जो बोरोइंग है ना, तीन लोगों से मिलाकर, तीन लोगों से मिलाकर जो बोरोइंग है वो लेस है, एक लिमिट से कम है बोरोइंग, और वो लिमिट क्या है, पेड अप कैपिटल का दो गुना या पचास crore, whichever is lower, whichever is lower is limit. तो इससे कम है ना, तो आप कंडीशन नंबर टू फॉलो करोगे। एग्जांपल देता हूं सर, इसका मतलब क्या हुआ भाई, मान लो ये आपकी प्राइवेट कंपनी है, ठीक है, इस प्राइवेट कंपनी का जो पेड अप कैपिटल है ये मैं मान लेता हूं तीस करोड़ है, और इस कंपनी ने bank, financial institution plus bank plus कोई दूसरी बॉडी कॉर्पोरेट, इनसे मिलाकर मान लेते हैं आपने पचपन करोड़ का डिपॉजिट लेके रखा है, सॉरी बोरोइंग करके रखा है पचपन करोड़ का। अब सवाल है कि आ, ये प्राइवेट कंपनी कंडीशन नंबर टू को कंप्लाई करी कि नहीं करी है, तो आइए चेक करते हैं क्या लिखा लॉ में। बोरोइंग तीनों से मिला के बोरोइंग कितना है, पचपन करोड़। पचपन करोड़ एक लिमिट से कम होना चाहिए। अब ये लिमिट निकालते हैं, लिमिट क्या बोला, इसका दो गुना, पेड अप कैपिटल का दो गुना, मतलब ये हो गया साठ करोड़, और फिर क्या बोला, या पचास करोड़, साठ करोड़ या पचास करोड़, और फिर क्या बोला, विच एवर इज लोअर, क्या लिखा है, विच एवर इज लोअर। तो इन दोनों में कम कितना है, पचास। तो लॉ क्या बोलता है, लॉ में प्रोविजन क्या है कि जो बोरोइंग है ना ये इससे कम होना चाहिए। तो यहां पे कम तो नहीं है ना, यहां तो पचपन की बोरोइंग है, इसका मतलब ये कंडीशन टू सेटिस्फाइड नहीं हो पा रही है, और कंडीशन टू सेटिस्फाइड नहीं हो पा रही है मतलब क्या हुआ, आप अनलिमिटेड डिपॉजिट नहीं ले पाओगे, डिपॉजिट ले पाओगे लेकिन कितना, हंड्रेड परसेंट, ऊपर का लॉ आपके ऊपर एप्लीकेबल होगा। तो ये लिमिट से कम होना चाहिए। और हाँ, लिमिट के बराबर हुआ तो क्या होगा बताओ, जैसे मान लेते हैं ये पचास करोड़ ही एग्जैक्ट, तो उस केस में क्या होगा, तो भी कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं होगा, क्योंकि लॉ में क्या लिखा, लेस होना चाहिए, ये कम होना चाहिए, बोरोइंग एक लिमिट से कम होना चाहिए, बराबर भी होगा तो कंडीशन टू सेटिस्फाइड नहीं होगा। और तीसरा नंबर लिखा है कि ये जो कंपनी है ना, ये कंपनी ने ये जो बोरोइंग है ना ऊपर में तीन लोग से बोरोइंग, इसका रिपेमेंट करने में कंपनी ने कोई डिफॉल्ट नहीं किया हो। तो अगर कोई भी प्राइवेट कंपनी तीनों कंडीशन ही सेटिस्फाइड करती है तो उस केस में, उस केस में वो कितना भी पैसा ले सकती है, डिपॉजिट की कोई लिमिट नहीं है। आगे बढ़िए, अगला पॉइंट है स्टार्टअप प्राइवेट कंपनी। अगर कोई private company startup private company है तो इनकॉर्पोरेशन के दस साल वो भी अनलिमिटेड डिपॉजिट ले सकती है। ओके, तो अब मैं काम कर रहा हूं, एक बार ना ये पूरा का पूरा जो चार्ट है एक बार वापस से रिकॉल करते हैं अलग तरीके से, समझिएगा।
समझिएगा सर, वापस से बड़ा इंपॉर्टेंट लॉ है, एक बार वापस से मैं रिवाइज करना चाहता हूं। देखो अब मैं ऐसा बात करता हूं कि दो कंपनियां 35% तक ले पाएगी, दो कंपनियां 100% तक और दो कंपनियां अनलिमिटेड। टोटल 6 ब्रेकअप है। पहले बात करते हैं sir eligible company, eligible public company. Eligible public company को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, पहला नॉन गवर्नमेंट, दूसरा गवर्नमेंट। अगर non government eligible public company है ना तो मेंबर से मैक्सिमम 10% और आउटसाइडर से मैक्सिमम 25% तक ले पाएगी। अगर वो एलिजिबल गवर्नमेंट कंपनी है तो मेंबर और आउटसाइडर दोनों से मिला के 35% तक ले पाएंगे, अल-, अलग से कोई ब्रेकअप नहीं है। लेकिन ये हो गया 35% की लिमिट। दूसरा और 35% की लिमिट किसकी हो गया? पब्लिक कंपनी। जो दूसरी पब्लिक कंपनी है नॉर्मल वाली, वो अपने केवल मेंबर से, वो केवल मेंबर से कितना ले पाएंगे? 35%। अभी जितना भी परसेंट वो सब किसके ऊपर कैलकुलेट होता है? कंपनी की paid up capital, free reserve, security premium. अब अगले बात, अगली बात करते हैं, आगे दो लोग ऐसे हैं जो मेंबर से केवल डिपॉजिट ले पाएंगे, लेकिन कितना? 100% of paid up capital, free reserve, security premium. वो दो कंपनी कौन सी है? एक है आईएफएससी पब्लिक कंपनी, ये केवल पब-, मेंबर से ले पाएंगे 100% तक, और दूसरा प्राइवेट कंपनी जो नॉर्मल प्राइवेट कंपनी है वो मेंबर से ले पाएगी 100% तक। अब आखिरी दो ऐसी कंपनी हैं जो अपने मेंबर से लेगी, केवल मेंबर से, लेकिन कितना पैसा? अनलिमिटेड पैसा ले सकती है। वो दो प्राइवेट कंपनी कौन सी है? तो एक तो बोला ऐसी कोई प्राइवेट कंपनी जो तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड करे। कंडीशन नंबर 1, जो किसी दूसरी कंपनी के ना तो एसोसिएट है ना सब्सिडी है। दूसरा, इनकी जो बोरोइंग है वो एक लिमिट से कम है, और वो लिमिट क्या है? पेड अप कैपिटल का 2 गुना या 50 करोड़ विच एवर इज लोअर। और तीसरा, इन्होंने रिपेमेंट करने में डिफॉल्ट नहीं करना चाहिए बोरोइंग का। तो अगर ये तीनों कंडीशन आप सेटिस्फाइड करते हो ना प्राइवेट कंपनी, तो तुम अनलिमिटेड ले लो। और स्टार्टअप प्राइवेट कंपनी है वो 10 साल तक, शुरुआत के इनकॉर्पोरेशन के 10 साल तक अनलिमिटेड डिपॉजिट अपने मेंबर से ले सकती है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट लॉ है सर। आगे बढ़ते हैं, अब आ गया 76, ये बोलता है डिपॉजिट फ्रॉम पब्लिक। अगर कोई कंपनी पब्लिक से डिपॉजिट लेना चाहती है तो उसका लॉ क्या है? तो सबसे पहले तो आपको मालूम है केवल एक एलिजिबल पब्लिक कंपनी है वही डिपॉजिट ले सकती है पब्लिक से। अब एलिजिबल पब्लिक कंपनी का मतलब हम बात कर चुके हैं, एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट भी है। ऐसी कोई भी पब्लिक कंपनी जिसका नेटवर्थ 100 करोड़ या उससे ऊपर है या टर्नओवर 500 करोड़ या उससे ऊपर है, उसको हम बोलेंगे एलिजिबल पब्लिक कंपनी। अब इनको डिपॉजिट लेना तो क्या करना पड़ेगा? तो लॉ बोलता है एसआर पास करो। याद करो 73 में ओआर था पर यहां पर एसआर है। लेकिन अगर आपका डिपॉजिट 181 सी की लिमिट के अंदर है तो आप ओआर पास करोगे तो भी चलेगा। क्या बोला मैंने? अगर आप जो डिपॉजिट ले रहे हैं ना वो एक लिमिट के अंदर है, और वो लिमिट कितनी है? 181 सी। ये CA फाइनल के लॉ का सेक्शन है, अपने यहाँ इंटरमीडिएट में 148 तक ही है। तो 181 सी की जो लिमिट है ना उसके अंदर तक है, उसके अंदर तक है, तो उस केस में हम ओआर पास करके भी डिपॉजिट ले सकते हैं। अब वो लिमिट क्या है देखो आपकी जानकारी के लिए, लिमिट ये है 181 सी की, कंपनी की एग्जिस्टिंग प्लस प्रपोज बोरोइंग, मतलब जो कंपनी ऑलरेडी लोन ले चुका है और जो लोन लेने वाला है वो अगर कंपनी की total paid up capital free reserve security premium तक है, लेस देन इक्वल टू मतलब इतना, तो उस केस में आप ओआर पास करोगे तो भी चलेगा।
ठीक है, मतलब मान लो ये तीनों का टोटल 100 करोड़ है और इन तीनों का टोटल भी अगर 100 करोड़ है तो आप ओआर पास करके कर सकते हैं, लेकिन इससे एक्सीड होगा 181 C, paid up capital freeze और सिक्योरिटी प्रीमियम जो है आपका उससे ज्यादा की बोरोइंग भग रही है ना, तो उस केस में आपको पास करना पड़ेगा एसआर। अगला पॉइंट देखिए, ऑब्टेन क्रेडिट रेटिंग। भैया पब्लिक से पैसा ले रहे हो तो कुछ बातों को ध्यान रखो, जैसे मेंबर से जो पैसा लेते हैं उस समय भी ध्यान रखना पड़ता है, वैसे यहां पर भी ध्यान रखना पड़ेगा। यहां पे बोला कि आपको जो भी रिकॉग्नाइज्ड क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है जो सेबी के द्वारा अप्रूव्ड है उनसे आपको क्रेडिट रेटिंग लेना पड़ेगा। अब ये क्रेडिट रेटिंग की बहुत सारी एजेंसी है, जैसे कि क्रिसिल हो गया, अ, समेरा हो गया, फिच हो गया, ये सब एजेंसीज है सर। तो इनमें से किसी के पास जाके रेटिंग लो। अब ये रेटिंग का इंपॉर्टेंस क्या होता है भाई, मान लो इन्होंने ए प्लस की रेटिंग दिया तो ए प्लस मतलब कंपनी बहुत साउंड है, रिपेमेंट कर देगी, पब्लिक को कॉन्फिडेंस होगा। और अगर इन्होंने रेटिंग दे दिया डी, डी मतलब डिफॉल्टर, कंपनी डिफॉल्ट करेगी पक्का, तो आप पब्लिक पैसा ही नहीं लगाएगी। तो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी से आपको रेटिंग लेना पड़ेगा और वो जो पब्लिक को जो सर्कुलर देते हैं ना उसमें छापना पड़ेगा रेटिंग, तब तो पब्लिक को पता चलेगा कि यार ये कंपनी बेकार है, इसमें पैसा मत लगाओ। सेकंड नंबर, ये जो रेटिंग है उसमें लेन बताना पड़ेगा। लेन क्या है सर? आपको लिक्विडिटी बताना पड़ेगा, एबिलिटी टू पे और नेटवर्थ। मतलब रेटिंग एजेंसी ये बताती है कि कंपनी की लिक्विडिटी की पोजीशन क्या होगा, इनका एबिलिटी है कि नहीं रिपे करने का, और नेटवर्थ, इनके ऊपर रेटिंग होती है बेसिकली। अगला पॉइंट है रेटिंग जो ना हर साल लेना पड़ता है, मतलब पब्लिक से आपने 3 साल का डिपॉजिट लिया, क्योंकि 3 साल से ज्यादा तो ले नहीं सकते, तो आपको हर साल रेटिंग लेना पड़ेगा और हर साल रेटिंग को पब्लिक को बताना पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट है आपको आरओसी को डीपीटी थ्री भेजना ही पड़ेगा। वो जो भेजते हैं ना अपन डीपीटी थ्री आरओसी को रिटर्न फाइल करके, वो कब फाइल करते हैं? 31 मार्च खत्म होने के 3 महीने के अंदर, 30 जून तक, तो ये भी फाइल करना पड़ेगा। और एक इंपॉर्टेंट बात ये बोल दिया कि आपकी जो रेटिंग है वो एक मिनिमम बेंचमार्क से नीचे की रेटिंग हो ही नहीं सकती। अगर क्रेडिट रेटिंग एजेंसी ने एक लिमिट से कम की रेटिंग दिया ना तो आप पब्लिक से पैसा ले नहीं सकते। कितना शानदार प्रोविजन है पब्लिक को सेव करने का। और ये क्या लिखा देखो, आपकी rating, rating should not below minimum investment grade rating specified by for NBFC. NBFC के लिए जो आरबीआई ने minimum investment grade rating specify की है, अगर आरबीआई ने एनबीएफसी के लिए मान लीजिए बी स्पेसिफाई किया कि मिनिमम एनबीएफसी तुमको पैसा लेना ना तो मिनिमम तुम्हारी ग्रेडिंग ग्रेड जो इन्वेस्टमेंट ग्रेड रेटिंग है वो बी आना चाहिए। तो अगर हमारी कंपनी है जो पब्लिक से डिपॉजिट लेना चाहती है, अगर हमको सी या डी रेटिंग मिली ना तो हम पब्लिक से पैसा नहीं ले पाएंगे, हमको भी कम से कम बी की रेटिंग हमको मिलना चाहिए। और बाकी जो लॉ है ना सर, वो क्या लिखा है, same as deposit from member. जो, जो मेंबर का जो लॉ हमने पढ़ा था ना, मेंबर से डिपॉजिट लेने का जो लॉ है, जो रूल्स है, मतलब एक्ट और रूल्स में जो प्रोविजन है, 73 में बोल दो, रूल्स में बोल दो, वो सेम टू सेम यहां पर भी एप्लीकेबल होगा।
और एक पॉइंट है सर यहाँ पे, पॉइंट नंबर 4 फुल्ली सिक्योर्ड, मतलब आपको ये बोला गया है कि कंपनी पब्लिक के, अ, को जो चार्ज क्रिएट करती है ना, वो चार्ज टेंजिबल एसेट पे क्रिएट होना चाहिए और 30 दिन के अंदर उसको आरओसी को बताना पड़ेगा, वो चार्ज के टॉपिक में जो पढ़ा था 77 में। और इसका जो वैल्यू है वो रजिस्टर्ड वैल्यू बताता है कि भैया जो टेंजिबल एसेट कंपनी आपको सिक्योरिटी के रूप में दे रही है उसकी वैल्यू क्या है, और ये जो चार्ज है वो ट्रस्टी के फेवर में क्रिएट किया जाता है। वो जो अपन ने डिपॉजिट ट्रस्टी बोला था ना, तो पब्लिक का भी तो ट्रस्टी अपॉइंट होगा पब्लिक के बदले में, तो जो चार्ज है वो ट्रस्टीज के फेवर में क्रिएट किया जाता है। और आखिरी प्रोविजन है 76 है, इट इज रिगार्डिंग पनिशमेंट। तो ये जरूर से याद करना, क्योंकि डिपॉजिट का कोई भी सेक्शन, चाहे 73 हो चाहे 76 हो, 74 75 तो है ही नहीं, और जो रूल्स है उनमें किसी का भी वॉलेशन करोगे तो यही पेनल्टी अट्रैक्ट होगी। और ये पेनल्टी देखो क्या लिखा है, 73 76 या रूल, या अगर कंपनी ने डिपॉजिट का रिपेमेंट करने में या इंटरेस्ट को रिपेमेंट करने में डिफॉल्ट किया तो उस केस में पेनल्टी क्या है, कंपनी के ऊपर भी है और ऑफिसर इन डिफॉल्ट के ऊपर भी है, दोनों के ऊपर है। <clears throat> कंपनी के ऊपर कितना है सर, पहला तो कंपनी को बोला कि डिपॉजिट और इंटरेस्ट पहले तो पेमेंट करो, पेनल्टी तो बाद की बात है, पहले उनका पैसा तो लौटाओ, और प्लस अब पेनल्टी भी लगाएँगे, पेनल्टी मिनिमम भी है मैक्सिमम भी है। मिनिमम कितना है देखो आप, 1 करोड़ रुपए या डिपॉजिट का 2 गुना, which ever is lower, which ever is lower, ये मिनिमम है। इसका मतलब क्या हुआ भाई, मान लो आपने डिपॉजिट है ना, आपने डिपॉजिट लिया था साठ, 60 लाख रुपए का, ठीक है, तो 60 लाख का 2 गुना कितना हो गया, इसका 2 गुना कर लो आप, डिपॉजिट का 2 गुना 1.2 करोड़ और 1 करोड़, विच एवर इज लोअर, तो विच एवर इज लोअर कितना हो गया, 1 करोड़। मतलब मिनिमम 1 करोड़ का फाइन लगेगा इनके ऊपर और मैक्सिमम 10 करोड़, मतलब 1 करोड़ से लेके 10 करोड़ तक का आपके ऊपर फाइन लग सकता है। एग्जाम्पल 2, मान लो ये 40 लाख है, आपने डिपॉजिट लिया था 40 लाख, उसका 2 गुना कर दो तो 2 गुना कितना हो गया, 80 लाख। 1 करोड़ या 80 लाख, विच एवर इज लोअर, तो लोअर कितना हो गया, 80 लाख, तो आपका, आपके ऊपर फाइन कितना लगेगा, 80 लाख से लेकर मैक्सिमम 10 करोड़ तक का फाइन लगेगा। 80 लाख से कम नहीं लग सकता, 10 करोड़ से ऊपर का नहीं लग सकता। और जो ऑफिसर इन डिफॉल्ट है, जो ऑफिसर्स हैं उनके ऊपर क्या होगा, देखो 7 साल की jail, imprisonment up to 7 year, 7 साल तक की जेल हो सकती है। एंड वर्ड है, प्लस जेल तो होगी होगी, साथ में 25 लाख से लेकर 2 करोड़ तक का फाइन। मतलब जो ऑफिसर थे ना उनके ऊपर 25 लाख से लेकर 2 करोड़ तक का फाइन होगा, 7 साल तक की जेल भी होगी, प्लस 25 लाख से 2 करोड़ तक का फाइन होगा। और अगर ये पता चल गया कि इन्होंने जानबूझकर कंट्रावेंशन किया है पब्लिक को धोखा देने के लिए या मेंबर को धोखा देने के लिए, तो उस केस में इनके ऊपर 447 का लॉ एप्लीकेबल होगा और 447 में जेल 10 साल तक की हो जाती है। तो 447 का, क्योंकि इन्होंने फ्रॉड किया एक तरीके से, विलफुल और नोइंगली कर रहे हैं तो फ्रॉड माना जाएगा और 447 का लॉ एप्लीकेबल होगा।
तो इस तरीके से डिपॉजिट मैंने बहुत ही डिटेल में थॉरोली कवर, कवर करा लिया, एग्जाम ओरिएंटेड भी हो गया, सब चीजें पूरी कवर्ड है सर, एमसीक्यू को भी मैंने ध्यान रख दिया। तो ऐसे ही मैं, अ, हर चैप्टर का मैं रिवीजन लेक्चर्स आपको डालते आ रहा हूँ। तो आप जरूर से जो भी आपको लगता है कि आपके फ्रेंड है जिनको जरूरत है तो शेयर कीजिए, और अगर आपको ये मेहनत हमारी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, इससे हमारा उत्साह वर्धन होता है। और अगर आप Youtube चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। लॉ नहीं, हर सब्जेक्ट के रिवीजन वीडियो हम लोग टाइम टू टाइम डालते हैं, अमेंडमेंट डालते हैं। Okay, thank you.